अभी चुना हुए कुछ लोगों ने आम आदमी पार्टी को वोट दिया कुछ लोगों ने बीजेपी को वोट दिया कुछ लोगों ने कॉंग्रेस को वोट दिया कुछ लोगों ने अन्य पार्टियों को वोट दिया लेकिन आज जब मैंने मुख्यमंत्री पद की शपत लिये आज से मैं सबका मुख्यमंत्री हूँ मैं आमादमी पार्टी वालों का भी मुख्यमंत्री हूँ मैं बीजेपी वालों का भी मुख्यमंत्री हूँ मैं कॉंग्रेस वालों का भी मुख्यमंत्री हूँ मैं दूसरी पार्टी वालों का भी मुख्य मंत्री हूँ आपने जिसको भी वोट दिया अब आप सारे जने आप सारे दिल्ली के दो करोड लोग मेरा परिवार हो आप चाहे किसी भी पार्टी के हो आप मेरे परिवार का हिस्सा हो कभी भी कुछ भी काम हो बिना हिचक मेरे पास आ जाना सब का काम करूँगा चाहे कोई किसी पार्टी का हो चाहे कोई किसी धर्म का हो चाहे कोई किसी जात का हो चाहे कोई अमीर हो चाहे कोई गरीब हो मैंने आज इस कारिक्रम के लिए प्रधान मंत्री जी को भी नियोता भेजा था वो शायद व्यस्त हैं किसी और कारेक्रम में आ नहीं पाए लेकिन मैं आज इस मंच के जरीए प्रधानमंत्री जी से और केंद्र सरकार से दिल्ली को आगे विकास करने के लिए और दिल्ली को आगे बढ़ाने के लिए उनका भी आशिरवात चाहता हूँ दोस्तों इस दुनिया के अंदर जितनी भी अन्मोल चीजें हैं भगवान ने सारी फ्री बनाई है मा जब अपने बच्चे को प्यार करती है तो वो प्यार फ्री होता है बाप जब अपने बच्चे को आगे बढ़ाने के लिए एक वक्त की रोटी निखाता तो उस बाप की तपस्या फ्री होती है श्रवन कुमार जब अपने माबाप को तीर थ्यात्रा पे लेके गया था और श्रवन कुमार जी की मौत हो गई श्रवन कुमार की सेवा भी फ्री सेवा थी केजरी वाल अपने दिल्ली वालों को प्यार करता है दिल्ली वाले अपने केजरी वाल को प्यार करते हैं ये प्यार भी free प्यार है दोस्तो इसकी कोई कीमत मी नहीं अपने और ये सोच रहाथ है मैं अब क्या अपने बच्चों से सरकारी स्कूल में पढ़ने वाले बच्चों से फीस लेना शुरू कर दूँ लानत है SSCM के उपर मैं अपने अस्पतालों में इलाज कराने वाले लोगों से दवाईयों के पैसे लेने शुरू कर दूँ मैं अपने अस्पतालों में आने वाले मरीजों से ओपरेशन के पैसे लेने शुरू कर दूँ अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें